नमस्कार, मैं हूं शिवांगी, आप सबों का स्वागत है Bihari Media में। तो चलिए जानते हैं आज की पंद्रह बड़ी खबरों को विस्तार से। पहली खबर है, बीपीएससी उनहत्तरवीं के लिए दो दशमलव छह सात लाख आवेदन आए। बिहार लोक सेवा की उनहत्तरवीं सिविल सेवा परीक्षा में आवेदन की अंतिम तिथि बुधवार को समाप्त हो गई। दो लाख सड़सठ हजार अभ्यर्थियों ने आवेदन किया है। चार सौ बयालीस पदों पर नियुक्ति होनी है। प्रारंभिक परीक्षा 30 सितंबर को संभावित है। इसमें नेगेटिव मार्किंग होगी। अगर प्रतिस्पर्धा के हिसाब से देखा जाए तो एक सीट के लिए 604 अभ्यर्थी के बीच प्रतिस्पर्धा होगी। इस बार आवेदन पहले की तुलना में कम आए हैं। हालांकि कुछ अच्छे विभागों में रिक्तियां नहीं होने से आवेदन की संख्या कम है। आयोग के सचिव रवि भूषण ने बताया कि अब आवेदन की तिथि नहीं बढ़ाई जाएगी। आयोग निर्धारित समय पर परीक्षा लेगा। कम आवेदन होने से ज्यादा परीक्षा केंद्र बनाने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। सीबीएसई दसवीं में अब नहीं मिलेगा टीसी, सीधा ग्यारहवीं में दाखिला। केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड अब दसवीं का टीसी नहीं देगा, सीधा ग्यारहवीं में दाखिला होगा। नई शिक्षा नीति के तहत यह व्यवस्था शुरू की जाएगी। वर्ष 2024 के नए सत्र से सभी स्कूलों में यह लागू होगा। बोर्ड के अनुसार दसवीं में अब टीसी नहीं देने का विकल्प खत्म हो गया है। अगर छात्र दसवीं पास करने के बाद स्कूल भी बदलेंगे तो उन्हें ग्यारहवीं में दाखिला लेने के लिए टीसी की जरूरत नहीं होगी। दाखिला दसवीं के अंक पत्र और प्रमाण पत्र पर ही होगा। बता दें कि अभी तक सीबीएसई के छात्रों को दसवीं पास करने के बाद दूसरे स्कूलों में दाखिला लेने के लिए टीसी और माइग्रेशन प्रमाण पत्र की जरूरत होती थी, लेकिन नई शिक्षा नीति में इसे बदल दिया गया है। वहीं बारहवीं के बाद छात्रों को उच्च शिक्षा में दाखिले के लिए बोर्ड टीसी और माइग्रेशन सर्टिफिकेट देगा। बिहार अब आठ बड़ी नदियों ने खतरों के निशान को किया पार, बाढ़ का बढ़ा खतरा, मुख्यमंत्री ने अफसरों को किया अलर्ट। नेपाल में लगातार हो रही बारिश के बाद बिहार के कई नदियों का जलस्तर तेजी से बढ़ने लगा है। गंगा समेत आठ बड़ी नदियां खतरे के निशान को पार कर गई। इनका जलस्तर लगातार बढ़ता ही जा रहा है। गंगा के अलावा कोसी, गंडक, बागमती, घाघरा, कमला, बलान, ललबकिया, परमान नदी का जलस्तर विभिन्न स्थानों पर लाल निशान के ऊपर पहुंच गया। इसके बाद बड़े इलाके में बाढ़ का खतरा उत्पन्न हो गया है। नदियों के बढ़ते जलस्तर के बीच जल संसाधन विभाग ने पूरे प्रदेश में अलर्ट जारी कर दिया है। मुख्यमंत्री अटल पथ पर होते हुए जेपी सेतु पहुंचे और गंगा नदी का मुआयना किया। मुख्यमंत्री ने भ्रमण के दौरान गंगा नदी के आसपास के इलाकों की स्थिति को देखा और यहां की स्थिति की जानकारी ली।
सीएम ने अधिकारियों को निर्देश दिया कि गंगा नदी के किनारे वाले क्षेत्रों में बढ़ते जलस्तर को ध्यान में रखते हुए पूरी तरह अलर्ट रहे और सारी तैयारी पूरी कर ले। राज्य में मानसून ने अब रफ्तार पकड़ ली है। लगातार हो रही बारिश के कारण पिछले चार दिनों से गंगा नदी के जलस्तर में बढ़ोतरी हो रही है। गंगा किनारे घाट की सीढ़ियों तक पानी पहुंच चुका है। गंगा गांधी घाट पर तो जल स्तर खतरे के निशान के करीब पहुंच गया। दीघा में जनार्दन घाट पार्टी पुल के नीचे तक पानी पहुंचकर रास्ते में प्रवेश कर गया है। इससे आवाजाही बाधित हो गई है। लोग पानी में घुसकर आ जा रहे हैं। गंगा नदी का पानी बीएन कॉलेज के घाट की सीढ़ियों तक पहुंच गया है। बिहार में आज भी जमकर बरसेंगे बादल बादल इन जिलों में होगी भारी बारिश, मौसम विभाग का अलर्ट। बिहार के 12 जिलों में गुरुवार को भारी बारिश हुई, जिसका असर आम जनजीवन पर देखने को मिला। ऐसे में अब मौसम विभाग की ओर से अगले 24 घंटे को भी किशनगंज, अररिया, मधुबनी और सुपौल में भारी बारिश की चेतावनी जारी की गई है। वहीं पिछले तीन दिनों से राज्य के तमाम जिलों में हो रही बारिश की वजह से राज्य में बारिश की कमी के आंकड़ों में गिरावट आई। सूबे के कई जिलों में 14 अगस्त तक बारिश की सक्रियता बनी रहेगी। दरअसल राज्य में पिछले दिनों अधिकतर जिलों में हुए बारिश में से एक ओर जहां किसानों के चेहरे खिल उठे तो दूसरी ओर शहरी इलाकों में सड़कों पर जलजमाव देखने को मिला। राजधानी पटना की बात करें तो कई इलाकों में जलजमाव के कारण लोगों को काफी मुश्किलों का सामना करना पड़ा। राज्य के निबंधित कामगारों को बेटी होने पर मिलेंगे पचास हजार। भवन निर्माण से जुड़े बिहार भवन सन्निर्माण कर्मकार कल्याण बोर्ड से निबंधित कामगारों को बेटी होने पर पचास हजार रुपये मिलेंगे। अभी यह राशि बेटियों की राशि के समय सहायता के तौर पर दी जा रही है। राशि शादी के बदले जन्म के समय राशि देने का प्रस्ताव तैयार हो रहा है। जल्द राज्य कैबिनेट ने इसकी सहमति ली जाएगी और फिर यह अमल में आ जाएगा। मौजूदा प्रावधानों के अनुसार कामगारों का निबंधन तीन वर्ष पूरा होने पर विवाह में सहायता दी जाती है। अब तक लगभग पंद्रह सौ कामगारों को ये सहायता राशि दी जा चुकी है। कामगारों को दो वयस्क पुत्रियों या खुद महिला कामगार की शादी होने पर पचास हजार मिलते हैं। बीते दिनों बिहार भवन सन्निर्माण कर्मगार कल्याण बोर्ड की बैठक हुई। इस बैठक में कई पदाधिकारियों ने सुझाव दिया कि सुकन्या समृद्धि योजना की तर्ज पर नई योजना शुरू की जाए। नीतीश कुमार फूलपुर से लोकसभा चुनाव लड़ेंगे तो बदलेंगे समीकरण, बिहार की रणनीति से यूपी में फतह की तैयारी। देश भर के विपक्षी दलों को एक मंच पर लाने वाले बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के 2024 में उत्तर प्रदेश की फूलपुर लोकसभा सीट से चुनाव लड़ने की अटकलें लगाई जा रही है। बिहार सरकार में मंत्री एवं जदयू के यूपी प्रभारी श्रवण कुमार ने पिछले दिनों इसके संकेत दिए थे। उन्होंने कहा कि यूपी में जेडीयू कार्यकर्ता और समर्थक चाहते हैं कि नीतीश कुमार वहां से चुनाव लड़े। हालांकि जेडीयू की ओर से अब तक कहा गया है कि चुनाव लड़ना है या नहीं या कहां से लड़ना है, इस पर अंतिम फैसला खुद नीतीश कुमार ही करेंगे।
इंडिया नहीं घमंडिया गठबंधन है, स्थिति बदली तो निकल जाएगी छुरी, विपक्ष पर पीएम मोदी का करारा वार। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने लोकसभा में अविश्वास प्रस्ताव पर चर्चा के दौरान विपक्षी इंडिया गुट पर करारा प्रहार किया। पीएम मोदी ने विपक्षी इंडिया गठबंधन को घमंडिया गठबंधन करार दिया है। लोकसभा में अविश्वास प्रस्ताव पर अपने भाषण के दौरान पीएम मोदी ने विपक्षी गुट के बारे में बोलते हुए कहा, ये इंडिया गठबंधन नहीं है, ये घमंडिया गठबंधन है। इसकी बारात में हर कोई दूल्हा बनना चाहता है, हर किसी को प्रधानमंत्री बनना है। जब भी परिस्थितियां बदलेगी विपक्षी गठबंधन में छुरियां निकल जाएगी। सदन में अपने भाषण के दौरान पीएम मोदी ने कहा कि हर जगह बस एक ही परिवार का नाम दिखाई देता था, कुछ काम नहीं किया, केवल भ्रष्टाचार किया। कांग्रेस का अपना कुछ भी नहीं, चुनाव चिन्ह से लेकर विचार तक सब किसी कुछ किसी और से उधार लिया है। कांग्रेस एक विदेशी ने बनाई थी। कांग्रेस ने विश्वसनीयता बढ़ाने के लिए राष्ट्रीय तिरंगे जैसे झंडा अपनाया। उन्होंने लाभ के लिए गांधी उपनाम भी चुराया। कांग्रेस को परिवारवाद पसंद है, कांग्रेस को दरबारवाद पसंद है। महागठबंधन सरकार के खिलाफ बीजेपी की धिक्कार मार्च, कार्यकर्ता बोले सीएम से त्रस्त है युवा, तेरह अगस्त को राज्यपाल को सौंपेंगे ज्ञापन। भारतीय जनता पार्टी के युवा मोर्चा ने गुरुवार को पटना में महागठबंधन सरकार के एक साल पूरे होने पर धिक्कार मार्च निकाला। इस मार्च में बड़ी संख्या में भाजपा के युवा कार्यकर्ता मौजूद थे। छज्जूबाग से जिलाधिकारी कार्यालय तक मार्च निकाला गया। इसके बाद युवा मोर्चा के नेताओं ने पटना जिलाधिकारी को ज्ञापन सौंपा। पटना के साथ ही पूरे बिहार में प्रखंड स्तर पर भाजपा पार्टी के युवा मोर्चा ने इस अभियान को चलाया। वहीं मार्च के माध्यम से महागठबंधन सरकार पर बीजेपी युवा मोर्चा ने आरोप लगाया कि राज्य में सारी व्यवस्था बर्बाद हो चुकी है। हम लोग द्वारा चलाए गए हस्ताक्षर अभियान में 25 लाख से भी अधिक लोगों ने हस्ताक्षर किए हैं। इसी के साथ हम 13 अगस्त को महागठबंधन सरकार के खिलाफ महामहिम राज्यपाल को ज्ञापन सौंपेंगे। दशहरा, दीपावली और छठ पर टिकट के लिए होगी मारामारी, बिहार की ट्रेनों में अभी से वेटिंग। अक्टूबर से त्योहारों का मौसम शुरू हो जाएगा। अक्टूबर के अंतिम में दशहरा है तो नवंबर में दीपावली और लोक आस्था का महापर्व छठ पूजा है। इसे लेकर अभी से ही बिहार से दिल्ली, मुंबई, बेंगलुरु जाने वाली ट्रेनों की टिकटें बुक होना शुरू हो गई है। यही नहीं, अक्टूबर में महानगरों एवं अन्य राज्यों से बिहार आने वाली ट्रेनों में भी लंबी वेटिंग है, जबकि नवंबर में यहाँ से अन्य राज्यों में जाने के लिए टिकट नहीं मिल रहे हैं। अक्टूबर के दूसरे हफ्ते से दुर्गा पूजा की शुरुआत होगी। इसे लेकर आनंद विहार से भागलपुर आने वाली डाउन एक दो तीन छह आठ आनंद विहार भागलपुर विक्रमशिला एक्सप्रेस में बारह से बाईस अक्टूबर तक स्लीपर क्लास में वेटिंग है। इसके बाद एक से अठारह नवंबर तक लंबी वेटिंग है। यही हालत नई दिल्ली से भागलपुर होते हुए डिब्रूगढ़ जाने वाली ब्रह्मपुत्र एक्सप्रेस की भी है। डाउन ट्रेनों में भी अक्टूबर से नवंबर तक लंबी वेटिंग लिस्ट है।
बिहार की सभी 40 सीटों पर एनडीए की जीत तय, लोकसभा में चिराग पासवान का बड़ा दावा। केंद्र सरकार के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव पर बहस के दौरान लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास के अध्यक्ष चिराग पासवान ने दो दावे किए। पहला ये कि बिहार की सभी 40 संसदीय सीटों पर एनडीए की जीत होगी और दूसरा ये कि नीतीश कुमार का सफाया हो जाएगा। चिराग ने प्रधानमंत्री मोदी के कार्यों की सराहना की। चिराग ने नीतीश कुमार को फिर निशाने पर लिया और कहा कि विधानसभा चुनाव में जदयू तीसरे नंबर की पार्टी बन चुकी है, अब की पूरी तैयारी पर सफाया हो जाएगा। केंद्र सरकार की प्रशंसा करते हुए चिराग ने कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में पिछली बार से भी अधिक बहुमत से केंद्र में एनडीए की सरकार बनेगी। चिराग ने फिर संकेत दिया कि वो अपने चाचा एवं केंद्रीय मंत्री पशुपति पारस की संसदीय सीट पर हाजीपुर को छोड़ने वाले नहीं हैं। संबोधन के दौरान उन्होंने अपने क्षेत्र जमुई के साथ हाजीपुर का नाम लिया और रामविलास पासवान की परंपरागत सीट बताई। लोजपा के विभाजन के दौरान से ही चिराग हाजीपुर पर अपना दावा जताते आ रहे। साइबर ठगी करने वाले 100 एप्लीकेशन और 4000 नंबर को कराया बंद, एडीजी बोले लोगों को किया जा रहा अवेयर। बिहार पुलिस मुख्यालय के एडीजी जितेंद्र सिंह गंगवार ने गुरुवार को बताया कि बिहार में साइबर अपराध के मामले तेजी से बढ़ रहे हैं। आर्थिक अपराध इकाई के साइबर सेल के द्वारा लगातार साइबर ठगी पर नकेल कसने के लिए कार्रवाई की जा रही है। वहीं लोगों को जरूरत भी किया जा रहा है, वहीं लोगों को जागरूक भी किया जा रहा है, लेकिन फिर भी लोग साइबर ठगी के शिकार हो जा रहे हैं। हालिया दिनों में ही 100 ऐसे एप्लीकेशन को बंद किया करने का आवेदन केंद्र सरकार को भेजा गया है, जिस एप्लीकेशन के माध्यम से साइबर ठग लोन देने का नाम पर लोगों को अपना शिकार बनाते हैं। वहीं ऐसे 4000 नंबर को बंद भी कराया गया है। एडीजी ने बताया कि बिहार में ऑनलाइन शॉपिंग की कंपनी के नाम पर भी ठगी करने का मामला प्रकाश में आया है। कंपनी से आईफोन के ऑर्डर करने मामले में डिलीवरी तिथि को फर्जीवाड़ा किया गया। ठगी ने असली आईफोन के बदले डमी आईफोन डिलीवरी बॉय के द्वारा धोखाधड़ी की। नियमित करने की मांग को लेकर पटना में आशा कार्यकर्ताओं का प्रदर्शन, नीतीश सरकार को अल्टीमेटम। चौदह सूत्री मांगों को लेकर आशा कार्यकर्ताओं ने इनकम टैक्स गोलंबर के पास सड़क को जाम किया और धरना पर बैठ गई। इस दौरान आशा कार्यकर्ताओं ने अपनी अपनी हाथों से चूड़ियां निकालकर अनोखे तरीके से प्रदर्शन किया। इस प्रदर्शन में हजारों की संख्या में पहुंची आशा कार्यकर्ताओं ने सड़क पर बैठकर सरकार के खिलाफ जमकर नारेबाजी की। बता दें कि आशा कार्यकर्ताओं का प्रदर्शन डाक बंगला चौराहे पर होना था, लेकिन पुलिस प्रशासन ने आशा कार्यकर्ताओं को वहां से हटा दिया, जिसके बाद आशा कार्यकर्ताओं ने इनकम टैक्स गोलंबर के पास पहुंचकर धरना प्रदर्शन किया। आशा कार्यकर्ताओं के द्वारा लगातार सरकार के खिलाफ प्रदर्शन किया जा रहा है। पहले नौ सूत्री मांगों को लेकर आशा कार्यकर्ताओं ने प्रदर्शन किया था, अब चौदह सूत्री मांगों को लेकर प्रदर्शन किया जा रहा है। आशा कार्यकर्ताओं की मांगों में मुख्य रूप से नियमित करने की मांग की है, वहीं दूसरी मांग पच्चीस हजार मानदेय करने की है। ईटीवी भारत से बातचीत के दौरान एटक महासचिव अजय कुमार ने कहा कि आज का प्रदर्शन आशा एवं आशा फैसिलिटेटर्स के संयुक्त आह्वान पर किया गया है। नवोदय विद्यालय में कक्षा छह के लिए रजिस्ट्रेशन की तारीख बढ़ी 17 अगस्त तक, ऐसे करें आवेदन। जवाहर नवोदय विद्यालय में शैक्षणिक सत्र 2024-25 में कक्षा छह में दाखिला हेतु चयन परीक्षा के लिए ऑनलाइन आवेदन करने की पूर्व निर्धारित तिथि 10 अगस्त से बढ़ाकर 17 अगस्त किया गया है। इस संबंध में नवोदय विद्यालय के प्राचार्य एस त्यागराजन ने बताया कि आवेदन करने की अंतिम तिथि 10 अगस्त निर्धारित थी, परंतु अब तक महज 1222 छात्र छात्राओं के आवेदन प्राप्त हुए, जिसको देखते हुए जवाहर नवोदय विद्यालय समिति ने अगले 17 अगस्त तक समय विस्तारित किया। राज्य में छात्रों के काम नामांकन और हाजिरी वाले कॉलेजों का विलय होगा। राज्य के जिन अंगीभूत कॉलेजों में विद्यालयों विद्यार्थियों का नामांकन नगण्य होगा अथवा उसकी उपस्थिति बहुत कम होगी, उनका नजदीक के कॉलेज में विलय होगा। साथ ही ऐसे कॉलेजों के प्राचार्य पर कार्रवाई की जाएगी। इसको लेकर शिक्षा विभाग ने सख्त हिदायत दी है। विभाग के सभागार में बुधवार को विश्वविद्यालय वार समीक्षा बैठक शुरू हुई। पहले दिन मुंगेर विश्वविद्यालय की बैठक हुई, जिसमें उनके कुलपति, कुलसचिव समेत तमाम पदाधिकारी शामिल हुए। बैठक में विभाग के सचिव वैद्यनाथ यादव ने विश्वविद्यालय को निर्देश दिया कि जिन कॉलेजों में बच्चों की उपस्थिति नहीं है, उनका विलय करने का प्रस्ताव भेजे। बैठक में यह भी बात सामने आई कि कुछ कॉलेज है जहां बच्चों की उपस्थिति 12 से 14 प्रतिशत ही रहती है। विभाग ने भी सभी को निर्देश दिया कि विद्यार्थियों की नियमित कक्षा चले, इसे सुनिश्चित करे। आवश्यकता अनुसार अतिथि शिक्षकों की सेवा भी ले। चतुर्थ वर्ग के कर्मचारी की सेवा आउटसोर्सिंग के माध्यम से प्राप्त करे। इसके लिए विभाग द्वारा एजेंसी भी चिन्हित कर दिया गया है।